लोक आस्था का महापर्व छठ की शुरुआत हो चुकी है। देखिए आज पहला दिन है और आज नहाई खाई होती है। ये तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरीके से जो छठ व्रतियाँ हैं वो आज जो प्रसाद है वो बनाती हैं और ख़ास तौर पर इस प्रसाद में जो मुख्य चीज़ें होती हैं वो चावल होता है, कद्दू भात होता है और अलग अलग तरह की सब्जियाँ होती हैं। पहले उन्हीं से जानेंगे कितना महत्व होता है, कितना महत्व होता है इस चीज़ों का।
इसका बहुत ये सात्विक भोजन आज के दिन शुरुआत करने के लिए हम लोग खाते हैं और अपने मन को मतलब साफ़ कर लेते हैं। एक दिन पहले लहसुन प्याज वगैरह सब बंद हो जाता है और आज से इसका शुरुआत हो जाता है।
तो ये जो सारी सब्जियाँ बनती हैं, जो प्रसाद होता है, क्या इसमें लहसुन प्याज भी इस्तेमाल होता है?
नहीं, किसी चीज़ में नहीं, सेंधा नमक पे पूरा खाना बनता है।
नहीं नहीं।
अच्छा, पूरे जो खाना है वो सीधा नमक में। और कि, कितना महत्व होता है, क्या क्या होता है आज?
बहुत बहुत ज़्यादा महत्व होता है इसका। और कद्दू दाल बनता है और गोभी का सब्ज़ी बनता है और बचका उचका बनता है।
जी।
इसी सब बाल बच्चा के लिए किया जाता है अपना मन को साथ।
अच्छा, अगर छठ की बात होती है तो पहला दिन कहा जाता है कि गंगा स्नान होता है, तो क्या ये गंगा स्नान के बाद बनाया जाता है या उससे पहले?
हाँ, नहीं न, बिना नहाए मतलब हम लोग पानी भी नहीं पीते हैं।
नहा के हाँ। कुछ नहीं होता।
नहाने के बाद पहला चीज़ हम लोग यही करते हैं, मतलब जो भोजन बनता है वो खाते हैं, तो इसी से शुरुआत होता है छठ का।
तो देखिए छठ की शुरुआत किस तरीके से होती है, ये तमाम प्रसाद आप देख सकते हैं कि कद्दू भात, तीन चार तरह की सब्जियां होती हैं और तमाम पकवान होते हैं, ये बनाए जाते हैं। इसके अलावा कल कह सकते हैं कि कल दूसरा दिन होता है, खरना होता है। खरना में क्या कुछ होता है?
ये चार दिन का ये व्रत होता है और चारों दिन का अलग अलग प्रसाद होता है। इस व्रत का यही खासियत है। आज जैसे कद्दू भात हुआ, कल खरना का खीर बनेगा और परसों फिर ठेकुआ रहता है।
रोटी खीर रोटी का।
अच्छा, परसों फिर ठेकुआ भी बनाया जाता है।
फिर ठेकुआ भी बनेगा। तो ये चार दिन अलग अलग तरह का चीज़ बनता है, एक दिन एक प्रसाद नहीं रहता है।
अच्छा, चारों दिन अलग अलग प्रसाद होते हैं और ये पूरी तरीके से आज घर में ही बनाया जाता है और इसमें कोई भी चीज़ लहसुन प्याज का इस्तेमाल नहीं होता।
बाहर से नहीं, नहीं बाहर से कोई भी चीज़ नहीं आएगा। सब लोग घर में ही बनता है, सब घी में बनता है।
घी में बनता
कोई ये नहीं कि आप सरसों तेल या रिफाइंड यूज़ करें, कुछ नहीं, सब घी में बनता है।
अच्छा, जब छठ की बात होती है तो पवित्रता की बात आती है, तो क्या ये सामान जो होते हैं उसको अलग रखा जाता है, अलग तरीके से बनाया जाता है, साफ सफाई का कितना
नहीं, वो तो पहले से ही आदमी पूरा घर को साफ करके साफ सुथरा बर्तन, पूजा का बर्तन निकलता है। अगर नहीं है जिनके पास तो वो लोग फिर अपना पत्तल वत्तल में भी खा लेते हैं, लेकिन करना तो आपको वैसे ही है, पूरा एकदम शुद्धता के साथ ही।
तो कितनी खुशी होती है साल में एक बार जब छठ आता है तो?
तो हम लोग को साल भर का, हम लोग को तो दिवाली का इंतजार ही नहीं रहता है।
पूरा इंतज़ार।
दिवाली से ज़्यादा छठ का इंतजार होता है।
छठ का इंतज़ार बहुत ज़्यादा रहता है एकदम हम लोग का।
तो देखिए छठ का इंतज़ार काफ़ी दिनों से होता है और ख़ासकर बिहार वासियों के लिए छठ काफ़ी अहम होता है। ये देख सकते हैं किस तरीके से पहला दिन जो प्रसाद है वो बना है, आज से शुरुआत हो चुकी है और देखिए जो तमाम छठ व्रतियाँ हैं वो प्रसाद भी ग्रहण कर रही हैं। आज के बाद कल, परसों और उसका समापन आठ तारीख को होना है, यानी आठ नवंबर को होना है, जब सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है, उसके साथ छठ पर्व का समापन जो है वो हो जाता है। वीडियो जर्नलिस्ट सतीन कुमार के साथ उत्कर्ष, न्यूज़ नेशन, पटना।